नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, Paisa To Banega में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। एक कॉमन रिक्वेस्ट मुझे ये आ रही है कि सर आप एक वीडियो सीरीज बनाएं कि जिसमें गाइड किए गाइड कीजिए अच्छी तरह से कि कोई भी स्टॉक को ANALYZE करने की प्रोसेस क्या होनी चाहिए। और कई बार मैं थोड़ा ज़्यादा उस चीज़ पे ध्यान देता हूँ कि आप अपना बिजनेस माइंडसेट यूज़ करो, ना कि कोई फॉर्मूला। तो मैं जानता हूँ कि यूट्यूब पे इस टॉपिक पे हज़ारों वीडियो है, मार्केट में ऐसी हज़ारों बुक्स अवेलेबल है और अलग-अलग बिजनेस चैनल पे काफ़ी सारे इसके डिस्कशन हो चुके हैं। फिर भी मैं ये वीडियो सीरीज़ क्यों बना रहा हूँ उसका थोड़ा मैं आपको रीज़न दे देता हूँ। देखो, बात शुरुआत करते हैं नीरज चोपड़ा से। नीरज चोपड़ा ने ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीता थ्रो में, राइट। तो उसका जो फर्स्ट और सेकंड जो थ्रो था ना, वही सबसे हाईएस्ट गया हुआ था और इसकी वजह से ही वो जीत पाया। तो उन्होंने अपने इंटरव्यू में बोला था कि मुझे मेरे कोच ने बोला था कि तेरा फर्स्ट जो थ्रो हो ना वो बेस्ट देना, और मुझे पता चल गया था फर्स्ट थ्रो के बाद ही कि आज मैं जीतने वाला हूँ। दुनिया में कोच होता है ना, कोच, उसकी बहुत इंपॉर्टेंस होती है हमारी लाइफ में, चाहे हम बिजनेस में हो, चाहे हम stock market में हो, चाहे हम कोई एथलेटिक्स फील्ड में हो, ठीक है। टीचर और कोच बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। कोच कड़वी बातें करता है, टीचर्स का रोल क्लासरूम या तो उससे ज़्यादा आके ख़त्म हो जाता है। आपने कभी ऐसा सोचा हुआ है कि जो बड़े-बड़े, अ, स्टार्स होते हैं या तो बड़े-बड़े एथलेट्स होते हैं, वो इतने सक्सेसफुल होने के बाद भी उनके पास कोच क्यों रहता है? वो टीचर्स के पास क्यों नहीं जाते? और इतने साल बाद भी उनको कोच की ज़रूरत क्यों पड़ती है? इसलिए होता है कि कोच कुछ कड़वी बातें करेगा। कोच आपको शुगर कोटिंग नॉलेज नहीं देने वाला है, वो आपको मेंटली और फिजिकली दोनों प्रिपेयर करेगा, ठीक है। विटामिन के साथ आपको पेन किलर भी देगा, ठीक है। मैंने ये वीडियो सीरीज उन लोगों के लिए बनाई है जो लोग बहुत सीरियसली stock market में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, wealth बनाना चाहते हैं, पर सही तरीके से। तो ये वीडियो सीरीज चालू करने से पहले मैं कुछ बातें आपको बता देता हूँ। अभी दो मिनट ही हुए वीडियो को, तो मैं कुछ चीज़ें बता, मैं कुछ वार्निंग्स बता देता हूँ। सबसे पहले, शायद इस वीडियो सीरीज में तीन, चार या पांच वीडियो आ सकते हैं, मुझे पता नहीं है कितना चलेगा। सबसे पहला तो ये हो सकता है कि एक एक वीडियो भी कुछ लंबा हो, बीस minute, पच्चीस minute, तीस minute, I don't know. हो सकता है मैं ज़्यादा बातें करूं जो कुछ लोगों को हो सकता है कि भाषण लगे, और हो सकता है कि मेरा नॉलेज मैं आपको दे रहा हूं वो बिल्कुल शुगर कोटिंग ना हो, थोड़ा कड़वा नॉलेज भी। और दूसरी बात, हो सकता है कि मेरा जो ये अप्रोच है कि स्टॉक को कैसे ANALYZE करे वो सबसे अलग हो, जो शायद आपको यूट्यूब पे ना मिले, शायद आपको बुक्स पे ना मिले, या तो कोई बिजनेस चैनल में ना मिले, ठीक है। तो ये वीडियो सीरीज कौन देख सकता है लास्ट तक? जिस बंदे में पेशेंस हो, जो बंदा ऐसा नहीं बोले कि नहीं मुझे एक फॉर्मूला दे दो ना मेरा काम हो गया, नहीं, मैं उन लोगों के लिए COACHING नहीं दूंगा। और हो सके तो अभी तीन मिनट हुई है, अगर आप ऐसा व्यू पॉइंट रख रहे हो तो ये वीडियो को अभी से स्किप कर दो, ये भी वीडियो पूरा देखने की ज़रूरत नहीं है। जो लोग सीरियस हो, जिन लोगों में पेशेंस हो, जिन लोगों को कड़वे कड़वे जो नॉलेज मैं दे रहा हूँ, कई बार कड़वी जो ट्रेनिंग दे रहा हूँ, कड़वा COACHING दे रहा हूँ, उसकी वैल्यू पता हो, वो लोग ही ये पूरी सीरीज देखना। बाकी सब लोग स्किप करके जो शुगर कोटिंग नॉलेज आजकल बटोरा जा रहा है उसको आप देख सकते हो, ठीक है। तो थोड़ा मैंने तीन मिनट भाषण कर दिया, आगे बढ़ते हैं कि मैं वर्कफ्लो में आगे कैसे जाऊंगा। जब मैं stock market में नया नया था तो मैंने काफ़ी ठोकरें खाती। उस ठोकरों में से मैंने trading का सही तरीका सीखा, उस ठोकरों में से मैंने बिजनेस का सही तरी-, सही तरीका सीखा और स्टॉक को कैसे ANALYZE कर, किया जा सकता है उसका तरीका देखा। तो मैं अपने व्यू पॉइंट से मैं कुछ आंसर दूंगा। स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ ऐसी चीज़ों पे बात करना चाहता हूँ कि अगर आप इन्वेस्टर हो और अगर आप स्टॉक को ANALYZE करना चाहते हो तो कुछ चीज़ें अगर आप फॉलो करोगे ना तो वो वर्क नहीं करेगी। तो कई बार जीवन में ये भी सीखना ज़रूरी है, एज ए कोच मेरी ये भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं आपको वो चीज़ों के बारे में आगाह करूं कि जो शायद वर्क नहीं करेगी और आपका टाइम वेस्ट होगा। फिर वो आप पे डिपेंड है, मैं किसी को फोर्स नहीं कर रहा हूं कि मेरा माइंडसेट आप फॉलो करो, आपको सिर्फ ANALYZE करना है कि मैं क्या बोल रहा हूं और क्या आप उसको फॉलो करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते। पिछले दो साल में सबसे पहली बात, नंबर वन चीज़ कि जो क्या चीज़ वर्क नहीं करेगी ना वो पहले मैं बता देता हूं आपको। पिछले दो साल में बहुत दुख की बात है कि यूट्यूब पे ऐसे ऐसे वीडियो है जो सिखा रहे हैं कि ये स्टॉक को पाँच मिनट में ANALYZE कर लो, ये स्टॉक को सिर्फ दो मिनट में ANALYZE कर लो, ये स्टॉक को सिर्फ आठ मिनट में ANALYZE करो। बहुत आप एक कॉमन सेंस यूज़ करो ना तो डीमार्ट है ना, डीमार्ट उसकी एक ब्रांच होती है ना, उसको भी आप पाँच मिनट में ANALYZE नहीं कर सकते। उसका बिजनेस करके दिखाओ मुझे, वैल्यूएशन करके दिखाओ। आईसीआईसीआई बैंक की कोई एक मेट्रो सिटी में ब्रांच होती है ना, उसका मुझे पाँच मिनट में वैल्यूएशन करके दिखाओ, नहीं कर पाओगे। तो आपको अंदर से ऐसा क्वेश्चन होना चाहिए कि यार इतना अच्छा बिजनेस पाँच मिनट में कुछ भी फॉर्मूला ला के एनालिसिस कैसे कर सकते हो। ये होता है प्योर शुगर कोटिंग डायबिटीज़ वाला नॉलेज जो आजकल हर बंदा पोस्ट कर रहा है यूट्यूब पे, बिजनेस चैनल में भी आ रहा है, बुक्स में भी आ रहा है, लोगों को अच्छा भी लग रहा है, पर आगे जाके डायबिटीज़ क्रिएट करेगा, समझ रहे हो? तो ये चीज़ वर्क नहीं करेगी। फिर एक दूसरा चक्कर चल रहा है, एचडीएफसी बैंक को आईसीआईसीआई से कंपेयर करो, एशियन पेंट को बर्जर पेंट से कंपेयर करो, मारुति को टाटा मोटर से कंपेयर करो, एच यू एल को I T C से कंपेयर करो। एक्चुअली हम जिस सोसाइटी में रहते हैं ना तो उसमें दो फैमिलीज भी बहुत अलग होते हैं। एक स्टेट से दूसरा स्टेट में जाते हैं ना तो भी कल्चर बदल जाता है। कई बार कोई बंदा है जो आईसीआईसीआई बैंक में काम कर रहा है और उसको एचडीएफसी बैंक में पोस्टिंग मिली तो भी बोलेगा कि यार यहाँ पे तो बहुत बड़ा चेंज है, मुझे सेट होने में ही छः महीने लगेगा। ये जो कंपेरेटिव एनालिसिस है ना, वो बहुत बड़ा पॉइजन है, जहर है। कोई भी स्टॉक को एनालिसिस करने के लिए ये क्या लगा रखा है कि इस बैंक को इस बैंक के साथ कंपेयर करो, इस सीमेंट सेक्टर को इस सीमेंट सेक्टर के साथ कंपेयर करो, इस कंपनी को इसके साथ कंपेयर करो, क्या है मतलब? जो भी मन में आए ऐसे वीडियो, इससे भी आपको कुछ पता नहीं चलेगा मेरी राय में। फिर आप लोग देख लो कि वेदर जो मैं कह रहा हूँ वो सही है कि नहीं कह रहा हूँ। इस तरह से आप बिजनेस को एनालिसिस नहीं कर सकते। फिर आता है fundamental analysis और वैल्यू value investing. तो पहले तो जिनको पता नहीं है उनको बता दूं, fundamental analysis मतलब क्या होता है। लोग मुझे क्वेरी पूछते हैं कि सर fundamental analysis पे वीडियो बनाएं, कैसे हम कंपनी के फंडामेंटल जान सकते हैं। फंडामेंटल मतलब क्या होता है कि भाई उसका profit and loss account study करो, उसकी बैलेंस शीट स्टडी करो, उसका कैश फ्लो स्टेटमेंट स्टडी करो, asset liability, debt ratio है, कितना उसने रिटर्न ऑन एसेट दिया, रिटर्न ऑन इक्विटी, ये सब स्टडी करो, ठीक है। और value investing क्या होता है कि जब से वॉरेन बफेट का नाम दुनिया में आया है और उनके जो गुरु थे बेन ग्रेहाम, उनकी किताबें बाहर आई है, तब से पूरी दुनिया में इतनी यूट्यूब चैनल बन गई है कि जो ऐसे बुक परचेस पर कर करके वीडियो बनाते हैं। value इन्वेस्टमेंट में क्या होता है कि भाई तुम स्टॉक को ANALYZE करो और स्टॉक अंडर वैल्यूड है कि नहीं वो फाइंड आउट करो, और अंडर वैल्यूड है और तुमको लग रहा है कि प्राइस उससे ऊपर है, तुमको लग रहा है कि स्टॉक की प्राइस पाँच सौ रुपये है और वो शायद तीन सौ रुपये ही हो सकती है, तो वेट करो। या तो तुमको लग रहा है कि तुम्हारी स्टॉक का वैल्यू वैल्यूएशन आया हज़ार रुपये पर स्टॉक तो पंद्रह सौ रुपये है, तो बाय कर लो। इसको बोलते हैं वैल्यू value investing, मतलब तुम वैल्यू ढूंढो। तो मैं ये fundamental analysis और value investing पे एक दो मिनट बात करता हूँ। सबसे पहली बात कि stock market इस तरह से फॉर्मूला से और नंबर से नहीं चलता, सबसे पहली बात। दूसरी बात कि ये फंडामेंटल और value investing क्यों लोगों को अच्छा लगता है, मैं वो भी बताता हूँ, बहुत बड़ा रीज़न है उसका। जब हम स्कूल में होते हैं ना तो कैसा होता है पता है, हम मैथ्स में, सोशल साइंस में, स्टैटिस्टिक्स में कई कई लोग हंड्रेड आफ्टर हंड्रेड लगाते हैं मेरा, और पेरेंट्स बहुत प्राउड फील करते हैं कि हंड्रेड आफ्टर हंड्रेड आए, हंड्रेड में से नाइन्टी नाइन लाया। काफ़ी बार नाइन्टी नाइन परसेंटेज वो चीज़ रियल लाइफ में काम नहीं आती एक्चुअली। बट जब हम उस जोन में होते हैं, एक कंपटीशन में होते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, पेरेंट्स भी कंपटीशन में होते हैं, तो हमारे अंदर का ईगो सेटिस्फाई होता है, ठीक है। अकाउंटिंग में जाओ ये सब, तो जो मार्कशीट होती है ना, मार्कशीट, वो जब रियल लाइफ में जाओ ना तो आपको सबको पता होगा कि इतना मायने नहीं रखता है।
उसी तरह जब आप STOCK MARKET में आओ ना, तो सिर्फ ईगो सेटिस्फाई करने के लिए, ऐसा जताने के लिए कि भाई हमारे पास कुछ है, कुछ नहीं था इससे अच्छा कुछ है, तो वो कुछ क्या है? वो है fundamental analysis और value investing. अब मैं ये दोनों चीज़ों को डिनाई नहीं कर रहा हूँ, मैं डिनाई नहीं कर रहा हूँ, बट ये एक ऐसी चीज़ है पता है कि आपके अंदर को एक नॉलेज का ईगो होता है, उसको सिर्फ सेटिस्फाई करेंगे कि हाँ मुझे पी एन एल स्टेटमेंट देखना आ गया, हाँ मैंने एक्सेल में कुछ फॉर्मूला देख ली, कुछ कोर्स किया मैंने value investing का, मुझे अंडर वैल्यूड स्टॉक फाइंड आउट करने आ गए, तो कहीं ना कहीं आपके मगज में एक सेटिस्फेक्शन होगा कि हाँ मैंने कुछ STOCK MARKET के बारे में सीखा, मैंने पैसे भरे, अंडर वैल्यूड स्टॉक सीखे, कैश फ्लो स्टेटमेंट सीखा। बट मुझे नहीं लगता कि आपको जो wealth बनानी वो आप बना पाओगे। अगेन मैं एग्जांपल दोहराता हूँ, जो लोग ये मैथ्स में हंड्रेड में से हंड्रेड ला रहे थे, स्टैटिस्टिक्स में से ला रहे थे, उनकी मार्कशीट और वो लाइफ में कि, कितना पैसा बनाते हैं, ज़्यादातर इसके रिले इसका कोई डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं होता। ठीक है, मार्केट में सक्सेस मिलने के बहुत बहुत रीजंस होते हैं और ज़्यादातर जो लोग ये नंबर्स लाते हैं वो लोग जॉब करते हैं उन लोगों के वहाँ कि उसका जो ओनर होता है, उसका बॉस होता है, उसके पास ऐसी डिग्रियाँ नहीं होती, उसके पास बिजनेस की एक सूझबूझ होती है। तो मैं ये कहना क्या चाहता हूँ, ओवरऑल मैं ये कहना चाहता हूँ कि बिजनेस हो ना, बिजनेस वो एक आर्ट है। आर्ट को कभी भी फॉर्मूला में, एक्सेल सीट में समराइज नहीं करना चाहिए। अब होता क्या है पता है, जैसे कि फास्ट फूड ले लो, कई लोग देखो, मेरा एक क्वेश्चन मैं आपको भी पूछता हूँ कि अगर मैं ये सब बोल रहा हूँ कि यार पाँच मिनट वाले वीडियो से कुछ नहीं होगा, कंपैरिजन से कुछ नहीं होगा, fundamental analysis से ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, वैल्यूएशन एनालिसिस से ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो अब क्वेश्चन ये है कि यूट्यूब पे इतने सारे वीडियोस क्यों हैं, बिजनेस चैनल पे इतने सारे प्रोग्राम्स इसके बारे में क्यों आ रहे हैं, मार्केट में इतनी सारी बुक्स क्यों हैं, और लोग इससे पीछे पागल क्यों हैं, सेमिनार्स में जाते हैं, वेबिनार में जाते हैं। तो एक एग्जाम्पल देता हूँ कि ज़्यादातर फास्ट फूड, फास्ट फूड पता है हमको कि अपनी हेल्थ के लिए इतना अच्छा नहीं है, काफ़ी सारे इश्यूज आएंगे, अपने को पता है कि ट्रेडिशनल खाना अच्छा होता है, फिर भी लोग फास्ट फूड खाते हैं क्योंकि आजकल का एक ट्रेंड बन गया है। फास्ट फूड ईगो को सेटिस्फाई करता है, माइंड को सेटिस्फाई करता है, टेस्ट बड्स को सेटिस्फाई करता है, और कहीं ना कहीं एक, एक लाइफस्टाइल जी रहा है उसका एक सेटिस्फेक्शन मिल रहा है। इसके लिए हर दो किलोमीटर पे फास्ट फूड मिल जाता है, ठीक है। बट अपने को पता है कि लॉन्ग टर्म में हमारी बॉडी के लिए घर का खाना या तो कम से कम घर जैसा खाना जो मिल रहा हो बाहर, वो अच्छा है। फास्ट फूड काफ़ी सारे डिसीज को इनवाइट देती है, ये आप चीज़ों से एग्री कर रहे हो।
फास्ट फूड का ही मैं डायरेक्ट कंपैरिजन बोल रहा हूँ कि आजकल जो यूट्यूब पे, जो न्यूज़पेपर पे, जो बिजनेस चैनल में जो नॉलेज बटोरा जा रहा है वो कैसा है, फास्ट फूड जैसा। एक आम आदमी को वो पसंद आ जाता है, एक आम आदमी को लगता है कि वाह मज़ा आ गया, इसमें तो बहुत टेस्ट मिल गया। पर सच्चाई बहुत अलग है और वो सच्चाई को दिखाने वाले लोग भी बहुत कम है। ठीक है, तो शुगर कोटिंग नॉलेज हमारे बॉडी के लिए, हमारे माइंड के लिए, हमारे फाइनेंशियल हेल्थ के लिए बहुत खतरनाक होता है। वो हमको काफ़ी सालों बाद पता चलता है। ठीक है, और ऐसे वीडियो लोग क्यों बना रहे हैं? क्योंकि ऐसी ऑडियंस आ चुकी है। स्कैम वाली जो सीरीज़ आती है वेब पे, या तो अलग अलग stock market के पिक्चर आने लगे, उसके बाद लोगों का और इंटरेस्ट बढ़ गया, तो उनको SHORTCUTS बताए जा रहे हैं, उनको ऐसी ऐसी चीज़ें बताई जा रही है कि जो लोग वीडियो बनाते हैं ना, उनको भी पता होता है कि काफ़ी सारी चीज़ें वर्क नहीं करेगी, पर वो वो एक साइकोलॉजी को टारगेट करते हैं। जैसे फास्ट फूड, फास्ट फूड वाले को पता नहीं होता कि भाई ये बॉडी को हार्म कर रहा है, जो भी ड्रिंक्स है, जो भी बर्गर्स वगैरह है, ये लॉन्ग टर्म में हार्म करेगा, पर फिर भी वो क्यों दे रहे हैं? क्योंकि उनको पता है कि लोगों को अच्छा लग रहा है। ठीक है, तो मैंने इतना भाषण दिया, अभी बारह तेरह मिनट हो गई, उसमें मैंने क्या समझा है कि बिजनेस आर्ट होता है, उसको अंडरस्टैंड करने का कोई शॉर्टकट नहीं होना चाहिए, कोई फॉर्मूला नहीं होना चाहिए। fundamental analysis और value investing का रोल है, पर कुछ लिमिटेशन तक रोल है, उसको आप फाइनल आंसर मत मानो। At the end of the day हमें अपना बिजनेस माइंडसेट क्रिएट करना पड़ेगा, वो मैं ये सीरीज में बताऊंगा। तो हम किन चीज़ों पे फोकस करने वाले हैं? हम फोकस करने वाले हैं कि कोई भी स्टॉक होता है उसके पीछे एक बिजनेस होता है, उसको आप भूलो मत। जो लोग ये चीज़ भूल जाते हैं कि कोई एक स्टॉक के पीछे बिजनेस होता है, वो लोग ही मिस्टेक करते हैं कि सर मेरा स्टॉक हर बार जो खरीदता हूँ उसके बाद ये डाउन हो जाता है, penny stocks मुझे खरीदना है, मुझे चीप स्टॉक खरीदना है, over valued, under valued, fifty two week high, fifty two week low, ये सब चीज़ें कौन बोलता है? ये सब चीज़ें कौन बोलता है कि जो स्टॉक पे ध्यान देते हैं पर स्टॉक के बिजनेस का उनको पता नहीं होता। तो सबसे पहली तो चीज़ ये कि बिजनेस को समझो, बिजनेस को समझ लिया तो आप सक्सेसफुल हो जाओगे। दूसरा, बिजनेस को समझने के लिए क्या चाहिए, मैं आगे आने वाले वीडियोस में क्या डिस्कशन करने वाला हूँ। मैं डिस्कस करूंगा तीन बहुत बड़ी चीज़ें। बिजनेस मॉडल को समझो। मेरे पास एक बुक है, मैंने पॉइंट्स लिख लिए हैं तक, इसलिए मैं बार बार देख रहा हूँ, इसमें भूल ना जाऊँ मैं। बिजनेस मॉडल क्या होता है उसके बारे में स्टडी करेंगे, जो लोगों को पता ही नहीं है और कहीं पे भी सिखाया नहीं जा रहा है। फिर बात करेंगे मैनेजमेंट के बारे में। वो मैनेजमेंट ही है तो जो बिजनेस को चलाता है उसको कैसे जज करे। और एक बात है स्केलेबिलिटी, मतलब ग्रोथ प्रोस्पेक्ट, ये किस तरह से आगे बढ़ेगा। ये तीन चीज़ें होती है मेन चीज़ें। उसके अलावा एक दो और चीज़ें बात करेंगे, पर ये तीन चीज़ें बात करेंगे हम।
तो आने वाले वीडियो में step by step business model, management और स्केलेबिलिटी और कुछ एग्जाम्पल भी देखते रहेंगे। और लास्ट वीडियो में कुछ मैं लैपटॉप पे जाके भी कुछ चीज़ों का एग्जाम्पल मैं आपको बताने की ट्राई करूंगा। सो I don't know, तीन वीडियो बनेंगे, चार वीडियो, पांच वीडियो, जितने बनना हो बनने दो, मेरे पास कोई पर्टिकुलर एजेंडा नहीं है। मैं, मेरा टारगेट यही है कि ये वीडियो सीरीज़ के थ्रू आपको मैं अच्छी तरह से COACHING दूँ कि स्टॉक के पीछे का बिजनेस है उसको कैसे समझते हैं। अगर ये आपके माइंड में आ गया, ये सोचना आ गया, फिर अपने तरीके से आप आगे बढ़ जाओगे और लाइफ में पैसा भी बना लोगे और wealth भी बना लोगे। पंद्रह सोलह मिनट हो गई है, ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करता हूँ। मैंने सब एक्सपेक्टेशन क्लियर कर दी है, मेरे साथ जुड़े रहना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, सजेशन देना, आपके इनपुट्स देना, दूसरों को शेयर भी करना फैमिली और फ्रेंड्स में, चैनल में खास सब्सक्राइब कर देना। अगर stock market में सही तरीके से आगे बढ़ना है तो paisa to banega कि वेबसाइट विजिट कर लो, एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड कर लो। एक डेढ़ लाख रुपए का कोर्सेज फ्री रखे और बाकी स्ट्रेटजी पे स्पेसिफिक कोर्सेज भी है। लंबे समय के साथ मेरे साथ जुड़ सकते हो अगर आगे बढ़ना चाहते हो तो, ठीक है। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए I wish you lots of love and happiness. Thank you, thank you so much.